yastika bhatia एक ऐसा नाम है जो खेल की दुनिया में आज के समय में तहलका मचा रहा है। वह एक युवा भारतीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने अपने प्रभावशाली कौशल और समर्पण से cricket की दुनिया में तूफान ला दिया है। यास्तिका की क्रिकेटर बनने की कहानी उन युवा लोगों के लिए प्रेरणा है जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए जुनूनी है। Yastika Bhatia women's premier league के पहले सीजन में एक बेहतरीन cricket खिलाड़ी बनकर उभरी है। विमेन प्रीमियर लीग 2023 में उन्होंने बल्ले से कुल 214 रन बनाए हैं। उनके बेहतरीन प्रदर्शन की वजह से ही WPL 2023 में उन्हें emerging player of the tournament भी चुना गया है। आज की कहानी में हम ऑलराउंडर cricket खिलाड़ी yastika bhatia के बारे में विस्तार से जानेंगे। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस के अपडेट लगातार मिलते रहें। विमेंस प्रीमियर लीग 2023 के बाद yastika bhatia किसी परिचय की मोहताज नहीं रही है। वह विमेन प्रीमियर लीग में पहली गेंद खेलने वाली क्रिकेटर बन चुकी है। yastika bhatia बाएं हाथ के बल्लेबाज और विकेट कीपर है। साथ ही वो स्पिन गेंदबाजी भी करती है, लेकिन वो बतौर बल्लेबाज ज्यादा जानी जाती है। वर्तमान में घरेलू cricket में वो बड़ोदरा cricket टीम की ओर से खेलती है। yastika bhatia ने अपने अंतर्राष्ट्रीय cricket के दो साल लंबे कैरियर में शानदार प्रदर्शन किया है। yastika bhatia एक ऐसे परिवार से आती है जहां पर cricket खेलने के लिए सीमित अवसर मिलता था, लेकिन जो सीमित अवसर यस्तिका को मिलता था उन्हीं अवसरों का लाभ उठाकर आज वो भारत की शीर्ष बल्लेबाज की श्रेणी में शामिल हो गई है। yastika bhatia के सफल होने में सबसे बड़ा योगदान उनके माता-पिता का है। यस्तिका बताती हैं कि यदि वह मेरा लड़खड़ाते वक्त में साथ नहीं देते तो आज मैं इतना बड़ा मुकाम हासिल नहीं कर पाती। क्रिकेटर yastika bhatia का जन्म 1 नवंबर 2020 को गुजरात के बड़ोदरा में हुआ था। यस्तिका के माता का नाम गरिमा भाटिया है और उनके पिता का नाम हरीश भाटिया है। यस्तिका की मां गरिमा भाटिया हाउस वाइफ होने के साथ साथ सोशल इन्फ्लुएंसर भी है और पिता हरीश भाटिया एक बिजनेस कंसल्टेंट है। यस्तिका की एक बड़ी बहन भी है और वो भी एक क्रिकेटर रह चुकी है। क्रिकेटर yastika bhatia की शुरुआती education Delhi public school Vadodara से हुई और बाद में वो एमआईटी यूनिवर्सिटी से ऑनलाइन ग्रेजुएशन की पढ़ाई की है। पढ़ाई में भी यस्तिका तेज तर्रार रही है। यस्तिका ने cricket खेलना तब शुरू किया जब वह आठ साल की थी। उस समय उसके पिता ने यस्तिका और उसकी बड़ी बहन जोशिता को एक cricket एकेडमी में cricket सीखने के लिए भेजा। उसकी बड़ी बहन ने बाद में मेडिसिन में करियर बनाने के लिए cricket को छोड़ दिया। हालांकि जब यस्तिका 11 साल की उम्र में राज्य की cricket टीम में पहुंची तो उन्होंने पेशेवर cricket खिलाड़ी बनने पर जोर दिया। बचपन में वो कराटे और cricket भी खेलती थी। वो कराटे में भी ब्लैक बेल्ट है। घरेलू सर्किट में बड़ौदा महिला टीम का प्रतिनिधित्व करते हुए उन्होंने लगातार स्कोर करने के साथ साथ और उनके बढ़िया विकेट कीपिंग कौशल की वजह से उन्हें 2018 में राष्ट्रीय cricket अकादमी में 25 सदस्यीय शिविर में ट्रेनिंग करने का मौका मिला। 17 साल की उम्र में यस्तिका ने अंडर 19 प्रतियोगिता में औरंगाबाद में अपने पहले शतक के साथ घरेलू cricket में एक बल्लेबाज के रूप में पहली छाप छोड़ी। 2018 और 2019 के सीजन में उन्होंने हरियाणा के खिलाफ 135 गेंदों में रन बनाकर सबको प्रभावित किया, जिसकी वजह से बड़ौदा की अंडर 23 टीम को अपना पहला 300 से अधिक का स्कोर बनाने में मदद मिली। बाद में टी टीम का नेतृत्व करते हुए नियमित कप्तान राधा यादव की अनुपस्थिति में उन्होंने मणिपुर के खिलाफ तिरसठ गेंदों में नाबाद 125 रनों की धमाकेदार पारी खेलकर राष्ट्रीय चयनकर्ताओं का ध्यान अपनी ओर खींचा था। बात करें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की तो yastika bhatia ने 21 अगस्त 2021 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना पहला वनडे इंटरनेशनल खेला। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यस्तिका ने 15 टी मैच में 146 रन, 19 ओडीआई में चार सौ अठहत्तर रन और एक टेस्ट मैच में 22 रन बना चुकी है। यस्तिका को महिलाओं के ओडीआई क्रिकेट विश्व कप 2022 के टीम में भी शामिल किया गया था और उसके बाद बर्मिंघम में आयोजित राष्ट्रमंडल खेलों के लिए भारत की क्रिकेट टीम में भी शामिल किया गया था, जहां पर उन्होंने रजत पदक हासिल करने में अपने देश की मदद की। yastika bhatia पहली महिला क्रिकेटर है जिसने एक महीने के अंदर ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में डेब्यू किया था। वीमेन प्रीमियर लीग में वह मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलती है। मुंबई इंडियंस ने डब्ल्यूपीएल 2023 की नीलामी में इस विकेटकीपर बल्लेबाज को डेढ़ करोड़ रुपए में खरीदा था। डब्ल्यूपीएल के पहले सीजन में यास्तिका ने 10 मैचों में 112 के स्ट्राइक रेट से कुल 214 रन बनाए हैं, जिनमें इनका हाईएस्ट स्कोर गुजरात जायंट्स के खिलाफ 44 रन का रहा है। उनके बढ़िया प्रदर्शन के कारण उन्हें डब्ल्यूपीएल 2023 में emerging player of the tournament भी चुना गया, जिसके तहत उन्हें 5 लाख रुपए की इनाम राशि प्रदान की गई। यस्तिका ऑस्ट्रेलिया के महान क्रिकेटर एडम गिलक्रिस्ट की बहुत बड़ी प्रशंसक है और उनके जैसे ही क्रिकेट में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योगदान देना चाहती है। दोस्तों, yastika bhatia के रिलेशनशिप स्टेटस की बात करें तो फिलहाल वो अनमैरिड है और इतनी कम उम्र में उन्होंने इतनी सारी सफलता को देखी है, इसीलिए फिलहाल वो अपने क्रिकेट के करियर को ही आगे बढ़ाना चाहती है और फिलहाल उनका कोई बॉयफ्रेंड भी नहीं है। पाँच फीट दो इंच की हाइट और उनचास किलोग्राम भार वाले क्रिकेटर yastika bhatia का नेटवर्थ पहले 50 लाख था, लेकिन अब वीमेन प्रीमियर लीग में मुंबई इंडियंस द्वारा डेढ़ करोड़ रुपए में खरीदे जाने के बाद इनके नेटवर्थ में काफी इजाफा हुआ है। इसके अलावा यास्तिका बीसीसीआई के साथ सी ग्रेड कॉन्ट्रैक्ट में है, तो यहाँ से उन्हें एक साल में 10 लाख रुपए भी मिलती है। इसके अलावा सोशल मीडिया और ब्रांड एंडोर्समेंट से भी इनकी कमाई होती है। तो दोस्तों, ये थी पूरी कहानी yastika bhatia की। आपको इनकी कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस के अपडेट लगातार मिलते रहें। मिलते हैं जानकारी से भरे एक और वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। नमस्कार।